फ्रेंस मेरे हर वीडियो में मैं आपको कुछ नया सिखाने की कोशिश करता हूं लेकिन मेरे इंस्ट्रक्शन्स वही पुराने हैं कि जो भी है आपको याद करना है ऐसे क्यूं करना है यह जानने के लिए आपको मेरे स्टार्टिंग के वीडियो देखने पड़ेंगे अगर आप इंस्ट्रक्शन्स फॉलो कर रहे हो तो अपने अंग्रेजी में सुधार आप खुद देख सकते हैं तो चलिए शुरुवाइत करते हैं पहले फ्रेंट्स जनरल क्लास जिसे रुमाल कहती है उसे मिडिल क्लास और अपर क्लास के लोग क्या कहते हैं इसका जवाब मैं आपको वीडियो के एंड में दूंगा तब तक आप भी दिमाग पर जोड डालिए और सोचिए कि इसको मिडिल क्लास और अपर क्लास के लोग क्या कहते हैं इस वीडियो में जिस वर्क पर हम चर्चा करेंगे वो है आईसोलेट तो सेपरेट फ्रों अधर्स तो अलिनेट हिंदी में हम कहते हैं अलग करना अलग थलग करना यह वाज आईसोलेटेड फ्रॉम दे विलेज बाई दे पंचायत पंचायत ने उसे गाउं से अलग कर दिया पहले जमाने में कहते थे कि उसका उटका पाने बंग कर दिया है सुनील आईसोलेटेड हिंसेल फ्रॉम इस फ्रेंड दूरिंग एग्जामिनेशन परिक्षा के वक्त सुनील ने अपने आपको दोस्तों से अलग थलग कर दिया शोशल मीडिया कनेक्टेड हिम तो दे वर्ल्ड बट आईसोलेटेड हिम फ्रॉम इस फैमिली शोशल मीडिया ने उसे दुनिया से तो जोड दिया पर अपने ही परिवार से अलग कर दिया समय मापने की सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं समय मापने की सबसे छोटी इकाई को सेकंड कहते हैं एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं एक मिनट में साथ सेकंड होते हैं कितने मिनट का एक गंटा होता है 60 मिनट का एक गंटा होता है How many hours are there in a day? एक दिन में कितने गंटे होते हैं There are 24 hours in a day यह हम कह सकते हैं In a day there are 24 hours एक दिन में 24 गंटे होते हैं What is the period of seven days called? साथ दिन के काल को क्या कहते हैं The period of seven days is called a week साथ दिन के काल को सब्ता कहते हैं How many days are there in a fortnight? पकवाडे में कितने दिन होते हैं There are 14 consecutive days in a fortnight पकवाडे में 14 लगतार दिन होते हैं These were some of our time-related questions and answers. Now let us learn something else. Some opposite words विरुदार्ती शब्द Acceptance Rejection स्वीकार अस्वीकार Adversity Prosperity विपत्ती संपन्ता वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपसे पूछा था General Class जिसे रुमाल कहते हैं उसे Middle Class और Upper Class क्या कहते हैं तो Middle Class कहते हैं Henky और Upper Class कहते हैं Kerchief तो इन्हें याद रखिए Daily Use किजिए आगे से आप कहिए Oh, I have not brought my kerchief तो आप भी जड़ा Upper Class के नजर आओगे Friends अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे Like कीजिए और मेरा कोई Important वीडियो आपसे Missed न हो जाए इसके लिए इसे Subscribe कीजिए और वादा कीजिए कि आप मेरे दिये गया instructions Follow करोगे Thank you Keep learning Have a nice day क